To House Of Ambitions. मैं नेहा हाजिर हूँ आपके सामने हमारी ENGLISH DOMAIN सीरीज की थर्टीन वीडियो के साथ, ठीक है। यानी इससे पहले अगर आपने बारह वीडियो नहीं देखी तो आप वेट किस चीज़ का कर रहे हो, उनको चेक कर लो यार, आपका भला हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि ENGLISH के पेपर में आखिर CUET में आने क्या वाला है, ठीक है। साथ ही साथ मैं ये जो वीडियो है इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जो आपके सिलेबस में है ना, जो जो टॉपिक आपको दिए गए हैं ना CUET के सिलेबस में, उन उन टॉपिक्स पे इन इस वीडियो में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन बनाए जाते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस किया जाता है ताकि आपके पास एक अच्छा खासा बेस हो to attempt your paper, right. अगर आपके दोस्तों के पास इस वीडियो के बारे में जानकारी नहीं है तो उनके साथ भी शेयर कर दो, और अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है। थोड़ी थोड़ी अप्रिसिएशन और एनकरेजमेंट मिलती है, राइट। तो without wasting any time let's move forward in our video. First question ये रहा आपकी स्क्रीन पर, ठीक है। तो to die with honour is better than live with dishonour या फिर नो एरर, ठीक है। अब आप मुझे ये बताओ कि इस सेंटेंस के किस पार्ट में, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, उसमें किधर एरर है, ठीक है। ऑनर के साथ मर जाना बहुत बेहतर होता है बिना किसी ऑनर के साथ जीने के, ठीक है। टू डाई विद ऑनर। अब देखिए, अगर आपने मेरी पहली वीडियो देखी होगी तो आपको एकदम अच्छे से याद होगा कि मैंने कभी, मैंने हमेशा ये कहा है कि अगर कभी भी कोई सेइंग होती है ना, सेइंग, सेइंग का मतलब क्या होता है, कोई कहावत। अगर कोई कहावत अपने फर्स्ट पार्ट में किसी इन्फिनेटिव के साथ स्टार्ट हो रही है, किसके साथ स्टार्ट हो रही है, इन्फिनेटिव के साथ, ठीक है। अब इन्फिनेटिव क्या होते हैं, इन्फिनेटिव का मतलब होता है टू प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अगर कोई कहावत टू प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म के साथ स्टार्ट होती है तो उसके सेकंड पार्ट में जो वर्ब आएगा वो भी इन्फिनेटिव ही होगा, कोई छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है, राइट। तो इस सेंटेंस ने क्या किया, इस सेंटेंस की क्या गलती है, टू डाई विद ऑनर। अब देखो टू डाई, ये तो हमारा इन्फिनेटिव हो गया फर्स्ट पार्ट में, राइट, ये तो सही है। विद ऑनर बिल्कुल सही है, इज बेटर देन ये भी सही है, लिव विद डिसऑनर, अरे भाई टू को कहाँ छोड़ दिया, उसकी क्या गलती थी, तो यहाँ पर ये भी इन्फिनेटिव बन गया, इसलिए हमारा एरर कहाँ था, थर्ड पार्ट में, right. Next, it is I who is to blame for this bad situation, वो मैं हूँ जिसको ब्लेम करना चाहिए इस बैड सिचुएशन के लिए, ठीक है। अब देखिए कॉन्सेप्ट नंबर टू, ठीक है, कॉन्सेप्ट नंबर टू ये बोलता है कि ग्रा-, हमारी ग्रामर में ना तीन लोगों की तिकड़ी होती है, जोड़ी तो नहीं कहेंगे, तिकड़ी होती है। अब वो तीन लोग कौन होते हैं, हु, विच, दैट। ये लोग कौन है, ये लोग हैं आपके रिलेटिव प्रोनाउन। क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव प्रोनाउन का सेंटेंस में काम क्या होता है, इस हिंदी के सेंटेंस को ध्यान से सुनेगा। वो मैं हूं जिसको ब्लेम करना चाहिए, ये वो घर है जिसकी मैं बात कर रहा था, ठीक है, वो बादशाह है जो कि हर काम कर सकता है। तो जिसको जो कि जहां पर, ये जो जिसको जो कि जहां पर बार बार आ रहा है ना, ये आपका रिलेटिव प्रोनाउन कहला-, कहलाता है, हु, विच, दैट, ठीक है। ये काम क्या करता है, ये आपके नाउन को बाकी के सेंटेंस से जोड़ता है, उससे उसका रिश्ता बताता है, ठीक है, पॉइंट आउट करता है उसकी तरफ, राइट। तो ग्रामर ये कहती है कि अगर आपके सेंटेंस में हु, विच, दैट आ रहा है एज रिलेटिव प्रोनाउन, तो उसके सा-, उसके पहले ना कोई ना कोई नाउन लिखा होगा, ठीक है, जिसके बारे में आप बात कर रहे हो, जिसको आप सेंटेंस से जोड़ रहे हो, ठीक है। तो ग्रामर ये कहती है कि रिलेटिव प्रोनाउन के पहले आने वाले नाउन और रिलेटिव प्रोनाउन के बाद में आने वाले वर्ब के बीच में एक ना रिलेशन होता है। क्या रिलेशन होता है? वर्ब का फॉर्म हमेशा डिपेंड करेगा नाउन के फॉर्म पे। अगर नाउन सिंगुलर है तो वर्ब भी क्या होगा? वर्ब भी क्या होगा? सिंगुलर होगा, यानी एस या फिर ई एस लेगा। अगर नाउन प्लूरल है तो वर्ब क्या लेगा? कुछ नहीं लेगा, वो प्लूरल हो जाएगा, क्योंकि प्लूरल वर्ब के साथ तो हम एस या ई एस लगाते ही नहीं है ना, राइट। तो रिलेटिव प्रोनाउन उससे पहले नाउन आता है, इसको हम एंटीसीडेंट कहते हैं, पर ये सब जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बट इतना जान लो, रिलेटिव प्रोनाउन उससे पहले अगर कोई नाउन आ जाए तो उसके रिलेटिव प्रोनाउन के बाद में जो वर्ब आएगा उसका फॉर्म किस पे डिपेंड करेगा? नाउन पे डिपेंड करेगा, नाउन के नंबर पे डिपेंड करेगा। तो यहाँ पर लिखा है इट इज आई, ठीक है, वो मैं हूँ, who is to be blamed. अरे भाई आई के साथ इज लगता है क्या? नहीं, आई के साथ तो एम लगता है ना, राइट right? लगता है कि नहीं लगता है? हमारे verb to be is, are, am, ठीक है, दिस होता है कि नहीं होता है? इसमें जो हमारा आई होता है, आई के साथ इज तो नहीं लगता, I is doing the work, ये तो गलत हो गया ना, I am doing the work होता है ना, इसलिए यहाँ पर क्या आएगा? It is I who am to be blame, right. तो यहाँ पर एरर कहाँ पर है? सेकेंड पार्ट में। Next, Gauri told me her name after she left, no error, ठीक है, Gauri told me her name after she left. Concept number third, ठीक है, कॉन्सेप्ट नंबर थर्ड क्या है? गौरी टोल्ड मी। अब अगर पास में ना, मान लो, मान लो ऐसा कि पास में ना दो काम हुए हैं, ठीक है, ऑफ कोर्स ही बात होगी, काम नंबर वन पहले हुआ होगा काम नंबर टू से। तो ग्रामर ये कहती है जो काम नंबर वन, वन होगा ना उसका टेंस होगा पास्ट परफेक्ट। क्या होगा? Past perfect. और जो काम नंबर टू होगा उसका टेंस होगा सिंपल पास्ट। क्या होगा? सिंपल पास्ट, राइट। तो यहाँ पर क्या लिखा है? Gauri told me her name after she left. Gauri ने मुझे अपना नाम बताया उ-, अ, उसके जाने के बाद। तो पहले काम क्या हो गया? पहले काम ये हुआ कि वो चली गई थी, उसके बाद उसने बताया ना। तो मैंने क्या बोला, काम नंबर वन का जो टेंस होगा वो पास्ट परफेक्ट होना चाहिए। तो उसने पहले क्या किया, वो पहले चली गई थी। इसका शी लेफ्ट, शी लेफ्ट क्या पास्ट परफेक्ट में लिखा हुआ है? नहीं, शी लेफ्ट क्या हुआ है? शी लेफ्ट पास्ट परफेक्ट में नहीं लिखा है। पास्ट परफेक्ट में लिखने का मतलब क्या होता है? पास्ट परफेक्ट का फॉर्म क्या होता है? नाउन प्लस हैज या फिर हैव, ठीक है, प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। यहां पर क्या होना चाहिए था? शी, नाउन या प्रोनाउन, शी हैज लेफ्ट, ये होना चाहिए था। तो यहाँ पर हैज की और कमी थी और सब कुछ ठीक होता, पर इसने उसको लगाया ही नहीं, इसलिए थर्ड पार्ट हमारा फिर से गलत हुआ, ठीक है। Next, John would have told you the truth if you had asked him, no error, ठीक है। कॉन्सेप्ट नंबर फोर, चौथा ही है ना, पहले तीन बताया ना, राइट, ठीक है। John would have told you the truth if you had asked him, ठीक है। जॉन तुम्हें सच बता देता अगर तुम उससे पूछ लेती। क्यों नहीं पूछा तुमने? अरे क्यों नहीं पूछा यहाँ पर नहीं लिखा है, बट यहाँ पर ये लिखा हुआ है जॉन तुम्हें सच बता देता अगर तुम उससे पूछ लेती, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक ये आ, ये एक विशफुल थिंकिंग है राइट या फिर विशफुल थिंकिंग इसको नहीं भी कहेंगे तो क्या कहेंगे कि ऐसा होता, ठीक है? ये आपको प्रोबेबिलिटी बता रहा है राइट ऐसे सेंटेंसेस में जहाँ पर आप प्रिडिक्शन कर रहे हैं कि ऐसा हो सकता था या फिर ऐसा होता हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, वो हमेशा वुड लेती है। क्या हमारे यहाँ पर वुड लिखा हुआ है? जॉन वुड राइट बिल्कुल सही है, ठीक है? उसका टेंस क्या होता है? उसका टेंस होता है सिंपल पास्ट यहाँ पर आपको सिंपल पास्ट दिख रहा है। John would have told you the truth if you had asked him एकदम सही है, यहाँ पर तो कुछ गलत ही नहीं है राइट तो मतलब जब भी हम विशफुल हम आप, हम क्या बता रहे होते प्रोबेबिलिटी पॉसिबिलिटी बता रहे होते कि ऐसा होता नॉट पॉसिबिलिटी बट उसको ये बता रहे होते कंडीशनल कंडीशंस बता रहे होते कि यार ऐसा होता अगर तुमने ऐसा कर लिया होता। तो ऐसी सिचुएशन में हम वुड का यूज़ करते। Will shall well कुछ नहीं करते, हम किसका यूज़ करते? वुड का यूज़ करते। I would have told you ठीक है, मैं तुम्हें बता देता, पूछा तो होता, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं? वुड का यूज़ करते हैं और टेंस क्या होता है हमारा? हमेशा पास्ट टेंस होता है, हमेशा क्या होता है? पास्ट टेंस होगा। तो वर्ब जो होगा वो हमेशा किसमें होगा? वर्ब के सेकेंड फॉर्म में होगा, right next my sister had read pages after pages of the Bible. भाई आपकी सिस्टर ने पढ़ा, बहुत अच्छा काम किया। पेजेस आफ्टर पेजेस, हम पन्ने आफ्टर एक के बाद एक पन्ने पढ़ते हैं, वो तो हिंदी में, वो तो हिंदी में होता है ना, पर इंग्लिश में पेज आफ्टर पेज नहीं होना चाहिए। पेजेस आफ्टर पेजेस क्या होता है? बहुत सारे पन्ने एक बार पलट के पढ़ गई थी क्या? इसलिए यहाँ पर भी क्या हुआ, थर्ड पार्ट जो था वो हमारा गलत हो जाता है। It should be page after page, ठीक है। Next, I try to feel his pulse on this issue but in vain. ये आपका एक इडियम आ गया, ठीक है, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा सरप्राइज में रख देती हूँ, बट फिर भी बता दीजिए। I try to feel his pulse in the issue, whenever you try to feel somebody's pulse, ठीक है, किसी इशू पे, मतलब आप क्या कर रहे हो? अब पल्स जो है भाई अंदर की, बहुत अंदर की बात है, बाहर तो नहीं दिख रहा होता ना कि किसी की पल्स चल रही है कि नहीं चल रही है। आप उसको फील करने की कोशिश कर रहे हो, तो आप अंदर की बात जानने की कोशिश कर रहे हो, आप उसके दिमाग में क्या चल रहा है उसको जानने की कोशिश कर रहे हो, आप उसके व्यू को फाइंड करने की कोशिश कर रहे हो, राइट। इसलिए यहाँ पर क्या होगा, find his view. Next, Your success in the IAS examination depends not only on what paper you have selected but on how you have written them. No error. अरे यहाँ पर IAS exam आ गया, CUET exam होना चाहिए था, फिर भी your success in the IAS exam depends not only on what your what paper you have selected but on how you have written them. अब इंग्लिश में ना यार कुछ ना फ्रेजेस होते हैं जिनका आप रट्टा लगा लो तो बहुत बेहतर है, ठीक है, उनको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, जहां पर वो आएगा दूसरा वाला पार्ट उसके साथ अल्टीमेटली हमेशा एक पे एक मुफ्त आएगा, अटैच्ड आएगा ही आएगा। वो फ्रेज क्या है, not only but also, but also, ठीक है, थोड़ा थोड़ा साफ लिख देती हूँ, नॉट ओनली बट ऑल्सो, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा है, your success in the I A S examination depends not only on, बिल्कुल सही, what paper you have selected, but on, but on नहीं बट ऑल्सो ऑन होना चाहिए था, तो इसलिए कहाँ पर है थर्ड पार्ट, ये थर्ड पार्ट बहुत गलत हो रहा है, क्या हो गया थर्ड को। Heavy rain prevented us to go to the cinema, बहुत भयंकर बारिश ने हमें प्रिवेंट कर दिया, रोक दिया, कहाँ जाने से, सिनेमा मतलब मूवी देखने जाने से, ठीक है। But prevented us to go to the cinema या फिर प्रिवेंट, आपको जब चीज से रोका जा रहा होता है तो उससे रोका जा रहा होता है या फिर उसकी तरफ जाने पर रोका जा रहा होता है, उससे रोका जा रहा होता है ना। तो टू तो हमेशा डायरेक्शन दिखाने के लिए यूज होता है, towards, sense of direction, right. यहाँ पर टू तो नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, you are prevented from things, ठीक है। प्रिवेंट के साथ क्या आएगा, फ्रॉम, तो यहाँ पर टू नहीं आएगा, फ्रॉम आएगा। तो थर्ड पार्ट फिर से गलत हो गया भाई, ये क्या हो गया इसको। If the majority of the individuals in a state prosper, the state itself would prosper, ठीक है। If majority of the individual in a state prosper, the state itself would prosper. I think ये बहुत ही इजी है, तो I want you to give the answer for this question in the comment section below. Okay, next, he asked supposing if he fails what he would do. उसने पूछा अगर वो फेल हो जाता है तो वो क्या करेगा, ठीक है। अब ये जो सेंटेंस है ना, ये एक ग्रामर की एक बहुत ही स्पेसिफिक कैटेगरी का सेंटेंस है, ठीक है। ग्रामर में ना तीन तरह के सेंटेंस होते हैं जिनको कंडीशनल सेंटेंसेस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कंडीशनल सेंटेंसेस, ठीक है। इनको क्या कहा जाता है? कंडीशनल सेंटेंसेस कहा जाता है। तो फर्स्ट कंडीशनल, एक होता है फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंस, एक होता है सेकंड कंडीशनल सेंटेंस, एक होता है third conditional sentence. First conditional sentences कब यूज होते हैं? जब आप ना प्रेजेंट और फ्यूचर के बारे में कुछ प्रेडिक्शन कर रहे होते हो, यार अगर कल बारिश नहीं होगी ना तो घूमने चलेंगे, ठीक है, यार अगर कल बैंक खुल, बैंक, आज बैंक खुला होता तो हम ये कर लेते, ठीक है, अगर यहाँ यार कल क्या नाम है मार्केट खुला होता तो मार्केट चले जाते, अगर आज ऐसा होता तो ये कर लेते। तो इन सेंटेंसेस को हम क्या बोलते हैं? हम कंडीशनल, फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंस बोलते हैं। इसका फॉर्म क्या होता है? इसका फॉर्म होता है आपका इफ। इन कंडीशनल सेंटेंस की पहचान क्या है? यहाँ पर इफ लगा होगा, इफ वाले सेंटेंसेस को कंडीशनल सेंटेंस लगा होता है। तो इनका फॉर्म क्या होता है? If plus present form of verb, ठीक है, प्लस विल प्लस इन्फिनेटिव, ठीक है, यानी कि टू वर्ब, राइट।
सेकेंड आता है आपका पास्ट कंडीशनल, मतलब second conditional sentence. Second conditional sentence में भी आप प्रेजेंट और फ्यूचर के बारे में प्रोडिक्शन कर रहे हो, बट आप कुछ ऐसी सिचुएशन, ऐसी कोई हाइपोथेसिस कर रहे हो तो जो बिल्कुल भी पॉसिबल हो ही नहीं सकती। यार अगर मैं रिच होती ना तो मैंने अभी तक लैम्बोर्गिनी खरीद ली होती, अगर मैं, मेरे पास बहुत सारा पैसा होता ना तो मैंने बहुत बड़े बड़े मैंशन खरीद लिए होते, ऐसा होता तो ये कर लेती वो कर लेती। मतलब ऐसे सेंटेंसेस जो बिल्कुल भी पॉसिबल ही नहीं है प्रेजेंट और फ्यूचर के बारे में, उनको हम सेकेंड कंडीशनल सेंटेंस कहते हैं। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? If plus past form of verb, ठीक है, प्लस वुड, विल का पास्ट तो वुड ही होता है ना, प्लस इन्फिनेटिव, ठीक है। तो अगर इसका मैं एग्जांपल दूं तो एग्जांपल क्या होगा आपका? If we played tennis I would win. अगर हम टेनिस खेलते हैं तो मैं जीत जाती, ठीक है। थर्ड कंडीशनल सेंटेंस क्या होते हैं? अब थर्ड कंडीशनल फर्स्ट और सेकंड से बिल्कुल ही अलग है। जहां फर्स्ट और सेकंड प्रेजेंट और फ्यूचर की बात कर रहे हैं, थर्ड कंडीशनल एक डिफरेंट पास्ट की सोच में डूबे हुए हैं, ठीक है। यार अगर हमने पहले ऐसा किया होता, होता ना तो आज तक ऐसा हो जाता, ठीक है। अगर हमने कभी पहले टेनिस खेला होता ना तो मैं ही हमेशा जीता करती, ठीक है, मैं ही हमेशा जीता करती। तो ये क्या हो गया, आप डिफरेंट पास्ट चाहते हो। तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? इसका स्ट्रक्चर ये होता है इफ, ठीक है, plus past perfect. Past perfect, past perfect क्या होता है? हैड, हैड आता है ना इसमें, हैव नहीं आता, हैड आता है ना, ठीक है, प्लस वुड अगेन, विल का पास्ट फॉर्म, ठीक है, plus have plus past participle. Past participle क्या होते हैं? वर्ब प्लस ईडी, जरूरी नहीं है ईडी लगाओ, यानी वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। तो इसका अगर मुझे एग्जांपल आपको देना हो तो वो ऐसा होगा, if we had played tennis I would have won. अगर हमने टेनिस खेला होता तो मैं ही जीतती, मैं ही जीती होती, ठीक है। If we had played tennis, देखा आपने यहाँ पर पास, पास्ट परफेक्ट आ गया ना, tennis, I would have won, verb का थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पहले पहचानना है कि ये कंडीशनल सेंटेंसेस की कौन सी डिग्री है, फर्स्ट डिग्री है, सेकंड डिग्री, थर्ड डिग्री। ही आस्क्ड, ठीक है, ये ही पहले यहाँ पर क्या कर दिया गया, उसने मुझसे पूछा था, मतलब पास्ट, पास्ट चल रहा है, तो फर्स्ट ये इसको तो रूल आउट कर, कर सकते हो आप, ठीक है, इसको क्या कर सकते हो, रूल आउट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर हैड नहीं लिखा हुआ है और वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं लिखा है, मतलब ये थर्ड वाला भी नहीं है, ये सेकंड वाला है। He asked supposing if he fails, अब यहाँ पर दिक्कत है, ठीक है, यहाँ पर दिक्कत क्या है, सपोजिंग की तो जरूरत थी ही नहीं, ये सुपरफ्लुअस है, इसकी कोई जरूरत नहीं थी, ठीक है। आपने इफ लगा दिया तो कंडीशन अपने आप बन गई, तो सपोजिंग नहीं आना था।
ठीक है, he asked if he failed होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? फेल्ड होना चाहिए था, राइट? होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था? आप यहाँ पर भी देख लो, if we played tennis I would have won. यहाँ पर क्या है, वी टू लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है, इसलिए if he failed what he would do, right? तो यहाँ पर क्या हो गया, ईडी आना चाहिए था, इसलिए सेकंड सेंटेंस में आपके दिक्कत है। अब आपका क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है ना, उसको आप ध्यान से सुनोगे ना तो आपको एकदम सुन के समझ में आ जाएगा कि यार सुनने में ना ठीक नहीं लग रहा है। If motorist do not observe the traffic regulation they will be stopped, ticketed and have to pay a fine. अगर मोटरिस्ट ट्रैफिक रेगुलेशन को फॉलो नहीं करते हैं तो उनको रोका जाएगा, उनको टिकट दिया जाएगा और उनको फाइन देना पड़ेगा, ठीक है, और वो फाइन देंगे। मैंने क्या बोला, और वो फाइन देंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपको नोटिस में ये बात आ रही है कि पहले सेंटेंस में क्या है, बड़ा ना उनसे काम करवाया जा रहा है, वो एक्टिवली कुछ कर नहीं रहे, उनसे काम करवाया जा रहा है, बट लास्ट में आके वो कर रहे हैं, वो फाइन दे रहे हैं, ठीक है, वो फाइन देंगे। ऐसा तो नहीं होना चाहिए था। यहाँ पर उनको एक्टिव क्यों कर दिया? यहाँ पर भी उनसे पैसिवली काम करवाना चाहिए था कि नहीं करवाना चाहिए था? करवाना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पर यानी कि थर्ड पार्ट में and have to pay fine ये नहीं होना चाहिए था, इसकी जगह क्या आना चाहिए था, एंड विल बी फाइंड, ठीक है, एंड विल बी फाइंड। जब आप मतलब जो उनसे उनको स्टॉप कर रहा है, टिकट ले रहा है, जब वो एक्टिवली काम कर रहा है तो यहाँ पर थर्ड पार्ट में भी तो उसको भी एक्टिवली काम करना पड़ेगा ना, इसलिए थर्ड पार्ट में एरर है, ठीक है। Next, we had a lot of difficulty to find the house, no error, ठीक है, we had a lot of difficulty to find the house, no error, ठीक है। आपको बहुत डिफिकल्टी हुई हाउस को फाइंड करने में, ठीक है, या फिर इसमें कोई भी एरर नहीं है। यहाँ पर क्या है ना, अगर आप देखोगे तो मैं एक बस आपको थोड़ा सा चेंज करके दिखा रही हूँ। We had a lot of difficulty to find the to find house या फिर इन फाइंडिंग द हाउस। आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में क्या ज्यादा सही लग रहा है, ठीक है। मेरे हिसाब से यहाँ पर एरर कहाँ पर है, सेकंड पार्ट में। Next, patience as well as perseverance are necessary for success. Patience मतलब कामली, पेशेंस मतलब क्या होता है, अंदर बहुत ही ज़्यादा पेशेंस रखना। अब इसकी हिंदी में क्या बताऊं आपको, चलो पेशेंस, ठीक है, परसीवरेंस, परसीवरेंस मतलब किसी चीज़ के पीछे लगे रहना, बहुत पसीना बहाना, ठीक है। तो पेशेंस और परसीवरेंस बहुत ही नेसेसरी होते हैं क्या करने के लिए, सक्सेस करने के लिए, मतलब सक्सेस के लिए, सक्सेस करना नहीं, सक्सेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है, एक हमारा फ्रेज लिखा हुआ है एज वेल एज, ठीक है। एज वेल एज को ना आप ना मैथमेटिकल तरीके से मैं बताऊं तो इसको प्लस मत समझना, इसको आप ना इंग्लिश का और समझना, क्या समझना आप इसको, इंग्लिश का और। हम इसको प्लस नहीं समझेंगे, हम इसको इंग्लिश का और समझेंगे, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि जब और को हम इंग्लिश में यूज़ कर रहे हैं तो होते हैं तो वो या तो इसकी बात कर रहा होता है या तो वो उसकी बात कर रहा होता है, यानी कुल मिला के वो बात तो किसी एक की कर रहा होता है। उसी तरह से एज वेल एज भी जो होता है ना, वो पेशेंस और परसिवरेंस, ठीक है, इनमें से किसी एक को मेन फोकस बना के चल रहा है। इसीलिए जहां पर सेंस एक का हो रहा है तो वर्ब भी क्या होना चाहिए था, एक ही होना चाहिए था, इज आ जाना चाहिए था, ठीक है। इसलिए एरर कहाँ है, सेकंड पार्ट में। The passer by told us where was the marriage hall and even led us to it. अगर आपका इंग्लिश का कॉन्सेप्ट बहुत ही सटीक होगा ना तो आपको समझ में आएगा ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन जो है ना वो थोड़ा सा, मैं पीछे चली गई क्या, हाँ, ये जो क्वेश्चन है, थोड़ा पेन सेलेक्ट कर लेती हूँ पहले मैं, वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नरेशन का है। किसका है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नरेशन का है, ठीक है। अब हमने ये पढ़ा है कि डायरेक्ट नरेशन में हम क्या करते हैं, जो डायलॉग होता है उसको as it is inverted comma में से हटाकर साफ-साफ लिख देते हैं, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमा को में उसको साफ-साफ लिख दिया जाता है। इनडायरेक्ट नरेशन में क्या होता है, उस डायलॉग को अपनी भाषा में तोड़ मड़ोड़ के इन्वर्टेड कॉमा हटा के फिर प्रेजेंट किया जाता है। जैसे कि मैंने कहा राम से, राम ने श्याम से कहा, अ, कल मेरे घर आना, तो ये डायरेक्ट नरेशन हो गया। इनडायरेक्ट नरेशन क्या होता है, राम श्याम से कह रहा था कि वो उसके घर आए, ठीक है, this is known as indirect narration, right. अब यहाँ पर क्या है, the passer by told us where was the marriage hall. ये पहली बात तो इनडायरेक्ट नरेशन लिखी हुई है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या हो गया है, बातें तोड़ मरोड़ के लिखी हो गई, लिखी गई है। पासर बाय से हमने ये पूछा होगा ना कि भैया मैरिज हॉल कहाँ पर है, वो डायरेक्ट नरेशन होती। तो ये क्या हो गया, हमने क्वेश्चन, हमारा क्वेश्चन क्या होता, where was the marriage hall. हमारा क्वेश्चन इन्वर्टेड, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर क्या होता है, ये वाला होता है, where was the marriage hall. अब ग्रामर का रूल ये कहता है कि जब भी, भी डायरेक्ट नरेशन में आपका क्वेश्चन जो है ना वो वेयर, what, हुज, व्हेन ऐसे शब्दों, मतलब डब्ल्यू वाले शब्दों से स्टार्ट होगा, तो आप ना जब उसको डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन में लेके आओगे तो आपको दैट का प्रयोग करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको किसी भी कनेक्टिव का प्रयोग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली क्या कर दोगे, the passer by told us where the marriage hall was, ये होना चाहिए था, where the marriage hall was, hall के बाद वॉज आना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पर एरर हमारा सेकंड पार्ट में ही हो गया, बट आई होप आपको समझ में आया होगा कि जब भी, भी डायरेक्ट नरेशन में हमारा क्वेश्चन जो होता है वो डब्ल्यू वाले शब्दों के साथ स्टार्ट हो रहा होता है, तो उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते वक्त हम क्या करते हैं, हम कोई कनेक्टिव का यूज नहीं करते, ठीक है। दैट, इफ, वेदर, इन सब का यूज नहीं होता, ठीक है। सिंपली क्या कर दिया जाता है, इन्वर्टेड कॉमा हटा दिए जाते हैं और जो आपका जो वर्ब टू बी होता है ना, जो हेल्पिंग वर्ब होते हैं वो लास्ट में आ जाते हैं, ठीक है, मेन वर्ब के लास्ट में। Okay, next, the increase in consumption is directly proportional to increase in income. इसमें कहां पर एरर है पहले तो आप मुझे ये बताइए, ठीक है।
Increase in income is directly proportional to increase in income. Question number 16 का आंसर आप देंगे देंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इजी है, कोई भी ध्यान से भी देखेगा तो उसको समझ में आ जाएगा, ठीक है। In Singapore my brother in law with his wife were present at the function, no error. Singapore में मेरे ब्रदर इन लॉ और उनकी वाइफ जो थे वो प्रेजेंट थे, ठीक है, फंक्शन पर। या फिर इसको हिंदी में आप ऐसे कह सकते हो, फर्स्ट वाला सेंटेंस थोड़ा गलत हो जाएगा। मैंने क्या बोला, सिंगापुर में मेरा ब्रदर इन लॉ जो था ना अपनी वाइफ के साथ वहीं पर प्रेजेंट था। हिंदी में इसका ट्रांसलेशन ये है कि सिंगापुर में जो मेरा ब्रदर इन लॉ था ना वो अपनी वाइफ के साथ प्रेजेंट था, ठीक है। तो अगर आप हिंदी में इसको दो बार मेरे कहने के बाद अगर आपको समझ में आया तो आपको समझ में आ रहा होगा इसका सेंस बड़ा सिंगुलर है यार। यहाँ पर हम मेन वाइफ को मान ही नहीं रहे, हम सिर्फ और सिर्फ ब्रदर इन लॉ को ध्यान में रख के बात कर रहे हैं। सिंगापुर में मेरा brother, brother in law present था अ, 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 अपनी वाइफ के साथ, तो मेन हमारा यहाँ पर जो सेंस बन रहा है वो सिंगुलर बन रहा है, तो वर्ब भी क्या होना चाहिए था, वो भी तो सिंगुलर होना चाहिए था ना, वॉज आना चाहिए था कि नहीं आना चाहिए था। इसलिए आपको सेंस भी ध्यान रखना पड़ेगा कि मेन सेंटेंस का सेंस क्या बन रहा है। अगर सेंस आपका बड़ा सिंगुलर बन रहा है तो आपका वर्ब भी सिंगुलर होगा, ठीक है। Sense, always try to find the sense in the sentence. Scarcely had I arrived then the train left. Scarcely had I arrived, देखते ही बता दो यार, देखते ही बता दो कि देन कहाँ से आ गया। देन तो कंपेयर करने के लिए आता है, यहाँ पर किस चीज़ का कंपैरिजन चल रहा है, यहाँ पर देन नहीं व्हेन होना चाहिए था। मैं वहां पर पहुंचा ही था कि जब, जब माने तो, जब बोले तो व्हेन, ठीक है। तो एरर कहाँ पर है, सेकंड पार्ट में। Next, the reason why he was rejected was because he was too young, ठीक है। द रीजन वाई, मैंने अगेन आपको पहले भी बताया था, नॉट ओनली बट ऑल्सो, इसका रट्टा लगा लो, ठीक है। ये दोनों जोड़ी में आएंगे ही आएंगे। दूसरी जोड़ी होती है द रीजन वाई, अगर आप अपना सेंटेंस कुछ इस तरह से स्टार्ट करते हो तो reason why he was rejected, तो आप बिकॉज नहीं लगाते, बिल्कुल भी नहीं, बिकॉज मत लगाना, आप दैट लगाते हो। क्या लगाते हो, दैट। हमेशा बोलते वक्त भी ध्यान रखो, if you are starting your sentence with a phrase like the reason why he was rejected was that आना चाहिए था, वाज बिकॉज नहीं आना चाहिए था। Then in the error the answer is third part. Next, teacher of various schools met to discuss about, about how to improve the standard of English. फिर से सुनो इस सेंटेंस को, the teacher of various schools met to discuss about to improve, how to improve the standards of English. यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा लग रहा है आपको? यहाँ पर आपको ये नहीं लगता कि यार अबाउट जो आपका सेकंड पार्ट है, जो आपका सेकंड पार्ट है उसमें अबाउट जो है ना बड़ा सुपरफ्लुअस है, मतलब एक्स्ट्रा है, इसकी जरूरत नहीं थी, इसके बिना बोल के दिखाऊं, the teacher of various schools met to discuss how to improve the standard of English, ये ज्यादा बेहतर है, अबाउट की जरूरत नहीं थी, इसलिए error is in the second part. His tradition bound attitude had to be a constant source of dissatisfaction among the younger members of the family. His tradition-bound attitude had to be a constant source of dissatisfaction among the younger mem- members of the family. कोई एरर नहीं है इसमें, ठीक है, इसमें कोई भी एरर नहीं है। Next, the two first to arrive, the two first to arrive या फिर the first To to arrive होना चाहिए था। ये जो टू था वो फर्स्ट के बाद नहीं आना चाहिए था और टू से पहले नहीं आना चाहिए था, तो फर्स्ट पार्ट में एरर हो जाता है, ठीक है। Next, two hours have passed since he had fallen asleep. Two hours have passed since he, since he fell asleep, since he fell asleep होना चाहिए था, ठीक है। Next, he ate nothing since yesterday. He ate nothing since yesterday. क्या ये सेंटेंस सही है? ही एट नथिंग, उसने कुछ नहीं खाया है कल से। अगर ये सेंटेंस सही है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि ये सेंटेंस सही है, कोई एरर नहीं है इसमें, या अगर एरर है तो बताओ, ठीक है। The mason will not do the work except give the order. The mason will not do the work rather give the order, ठीक है। रादर का यूज कब होता है? जब आप दूसरी कंडीशन बता रहे होते हैं, यार ये ज्यादा बेहतर है, यार ये कर लो ना, ठीक है, वो काम नहीं करेगा इसलिए ऑर्डर दे दो उसको, ठीक है, रादर गिव द ऑर्डर, ठीक है। यहाँ पर हमारे 25 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आई होप इस वीडियो में आपको कुछ ना कुछ तो हेल्पफुल मिला ही होगा। यार अगर हेल्पफुल मिला है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। मुझे इससे पता चल जाता है कि ये वीडियो आपके काम आ रही है और इसमें मुझे लगता है कि मुझे ऐसी ही वीडियो और ब-, बनानी चाहिए। और अगर कोई इंप्रूवमेंट भी लगती है ना तो आप वो भी कॉमेंट में बता सकते हो कि मैम कुछ इस तरह से मुझे वीडियोस चाहिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को शेयर कर देना, and whoever does not know about this video please tell them, उनका भी भला हो जाएगा, ठीक है। चलिए bye bye and all the best for your CUET preparation.